प्रिय साथियों, Vidya Mantra चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। CTET2021 ऑनलाइन एग्जामिनेशन की पहले दिन की पहली शिफ्ट का एग्जाम खत्म हो चुका है और हमने सेंटर पे जाके बाकायदे लोगों से पूछा कि क्या प्रॉब्लम आपने फेस किया, किस तरह की पेपर कैसा था और क्या-क्या हर्डल्स है, मतलब किन-किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। तो स्टूडेंट से बात करके हमें ये पता चला कि आप क्या-क्या एग्जामिनेशन सेंटर पे न लेके जाएं जो उन्होंने फेस किया। सबसे पहले उन्होंने फेस किया कि आप एग्जामिनेशन सेंटर पे अगर आप जाएंगे तो विंटर का सीजन चल रहा है तो कैप या शॉल पहन के जाइए, बट उसको अपने बैग में बाहर रख दीजिए, इनसाइड वो मूव करने नहीं देंगे। किसी भी तरह की ज्वेलरी वो आपको अलाउ नहीं करेंगे। जो लेडीज हैं, जो हमारी मैरिड हैं, वो चूड़ा पहन के ना जाएं, कड़ा पहन के ना जाएं, ईयर रिंग्स पहन के ना जाएं, रिंग्स पहन के ना जाएं। और मतलब मेरा मेन एक चीज कहने का है कि उन्होंने सारी की सारी जो वैल्यूएबल आइटम्स थी उन्होंने उसको रिमूव करा दिया, और जिन्होंने रिमूव कराने में जिनको दिक्कत थी वहां पे प्रॉपर टेपिंग कर दी, तो आपको अच्छा नहीं लगेगा। तो इससे बढ़िया है कि आप मत पहन के जाइए, क्योंकि ये सारी चीजें वैल्यूएबल आइटम होती हैं। एग्जामिनेशन सेंटर में आपको इनको कहाँ रख पाएंगे, अगर आपके साथ कोई गार्जियन नहीं गया है एग्जाम में तो ये सारी चीजें मिस हो सकती हैं। मेल कैंडिडेट कोई रिंग पहन के आप मत जाइए, कोई कड़ा पहन के मत जाइए, अगर आपने गले में कोई चैन डाली है तो वो मत पहन के जाइए, क्योंकि ये सारी चीजें आप बेहतर है कि घर पे रख के जाइए। एग्जामिनेशन देने के बाद आप फिर से उसे घर आके पहनिए। अगर कोई चीज मिस हो गई तो ये आपके लिए दिक्कत होगी। गलती से भी आप अपने पास कोई रफ पेपर या कोई ब्लैंक पेपर मत लेके जाइए कि हम इसमें रफ करेंगे। स्कैनिंग में वो आ जाएगा और आपको बाहर कर दिया जाएगा। रफ करने के लिए प्रॉपर ए फोर साइज की वो आपको व्हाइट पेपर्स देंगे, जितने चाहिए आप उतने ले सकते हैं। नॉन ट्रांसपेरेंट वाटर बॉटल भी अलाउड नहीं किया है इस बार एग्जामिनेशन में, तो जो candidates non transparent water bottle लेके गए थे उनकी बॉटल बाहर रखवा दिया उन्होंने। मेल कैंडिडेट ध्यान रखें, कोई भी purse, belt, cash, coins, bus या ट्रेन के टिकट्स, ये सारी चीजें मत लेके जाइएगा आप एग्जामिनेशन हॉल में। अगर आप लेके जाएंगे तो आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है।
अब मैं आपको थोड़ा सा प्रोसेस बता देता हूं कि चेकिंग गेट पे जैसे ही आप एंटर करते हैं, चेकिंग से लेके एग्जामिनेशन लॉगिंग के बीच में क्या प्रोसेस रहेगा। सबसे पहले जैसे ही आप गेट पे एंटर करते हैं, आपकी थर्मल स्कैनिंग होगी। इन केस अगर आपका टेम्परेचर बढ़ा आता है तो माइट बी चांस वो आपसे कुछ आपको सजेशन दे सकते हैं, ठीक है। तो अगर किसी को फीवर की दिक्कत है तो ऑलरेडी वो आप पैरासीटामोल या डोलो लेके जाइए आप, क्योंकि अगर आपका टेम्परेचर बढ़ा नहीं आना चाहिए और ठीक है। फिर आपसे वो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आपसे लेंगे। सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म लेने के बाद वो उसको चेक करेंगे कि उसमें आपने प्रॉपर वेरिफिकेशन सारे डेटा इंटर किए हैं, साइन किया है कि नहीं। उसके बाद वो कलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अगला स्टेप ये रहेगा कि आपका आईडी का वेरिफिकेशन होगा और आईडी के बाद आपके एडमिट कार्ड का वेरिफिकेशन होगा। जो आपके एडमिट कार्ड पे जो पर्टिकुलर्स होंगे वो आपके आईडी के पर्टिकुलर से मैच करेंगे वो, और इनिशियल वेरिफिकेशंस के बाद वो आपको आगे भेज देंगे। वहां पे आपके स्कैनिंग ऑफ स्कैनिंग होगी, एक्स, एक्सरे स्कैनिंग होगी। आपके शूज को वो उतारने के लिए बोलेंगे, सॉक्स को रिमूव करने के लिए बोलेंगे कि, और प्रॉपर तरीके से वो चेकिंग करेंगे। और चेकिंग करने के बाद जब सारी चीजें यहाँ से चेक हो जाएंगी, फिर आपकी आई एंड फिंगर की स्कैनिंग होगी और उसके बाद आपको इनसाइड वो भेज देंगे। वहां पे डिफरेंट डिफरेंट सीट्स पे काउंटर्स होंगे रजिस्ट्रेशंस के। वहां पे सबसे पहले आपका admit card and photo photo का रीवेरिफिकेशन होगा सिस्टम के रिकॉर्ड से। उसके बाद आपको रजिस्टर्ड किया जाएगा। आपकी एक कैमरे से स्टैंडिंग मोड में फोटो कैप्चर करेंगे, वो साइन करा के आपकी अटेंडेंस को फुल करेंगे कि कैंडिडेट एग्जामिनेशन हॉल में आ चुका है, एग्जामिनेशन में परमिट होना है, हो रहा है, तो उसकी अटेंडेंस मार्क हो जाएगी। अब यहां से आपका पूरा प्रोसेस होने के बाद, रजिस्ट्रेशन एंड वेरिफिकेशन के बाद आपको एक कंप्यूटर मॉनिटर अलॉट कर दिया जाएगा लैब में, कंप्यूटर नंबर होगा वो, वहां पे आपको जाना है। वहां पे जैसे ही आपको एग्जामिनेशन के जो इन्विजिलेटर हैं वो आपको बताएंगे कि आपको क्या करना है। तो स्टूडेंट से बात करके ये पता चला कि जो लॉगिन आईडी थी वो आपका रोल नंबर था और पासवर्ड था without space D D M M Y Y Y Y format. For example, हमारी मेरी डेट ऑफ बर्थ फर्स्ट जनवरी 1991 है, तो मैं क्या लिखूंगा, zero one zero one one nine nine one, ठीक है, विदाउट स्पेस। फिर आपको लॉगिन हो जाएगा, फिर आपका पूरा प्रोसेस हो जाएगा। आप इंस्ट्रक्शंस को पढ़ के जब आपका एग्जामिनेशन शुरू होगा तो आप उसको करिए। एक चीज मैं आपको भी करूंगा, एग्जामिनेशन में कैसे क्वेश्चंस आए थे, क्या था, ये सारी वीडियो मैं आपको एक लेटर स्टेज पे दूंगा। लेकिन मैं एक चीज आपको बता दूं कि आप अपने पूरे प्रोसेस के टाइम को डिवाइड कर लीजिए कि मुझे ऐसे ऐसे करना है। लैंग्वेजेस में जो आपके पैसेजेस आए हैं, पैसेज, उनको पढ़ने के बाद आपको सीधे आंसर देना है जो आपके क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो कई सारे कैंडिडेट्स को उन क्वेश्चंस को पढ़ने में आपको दिक्कत आ रही थी, स्क्रॉल में दिक्कत आ रही थी। तो ये सारी चीजें आप सीटीईटी के वेबसाइट पे जाइए, वहां पे जो एक मॉडल पेपर रखा हुआ है प्रैक्टिस के लिए, लॉगिन करके आप उसको चेक करके देख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। पेपर का स्टैंडर्ड कैसा था ये तो रिजल्ट के बाद ही पता चलेगा। और अगेन कमिंग शिफ्ट के सारे कैंडिडेट्स को wish you all the best. Again do your best. आपने बहुत पढ़ाई की है, बहुत अच्छी प्रिपरेशन की है, इसी कॉन्फिडेंस से जाइए। और सिलेबस सीटीईटी कभी आउट ऑफ सिलेबस कोई क्वेश्चन पूछता नहीं है, सारे एनसीईआरटी पैटर्न पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और अगेन ये आपके ज्ञान का परीक्षण इस तरह से कर रहा है कि आप टीचर बनना चाहते हैं कि नहीं, आप class first to fifth primary standard या six to eight junior standard पे बच्चों को पढ़ा सकते हैं या नहीं। ठीक है, ओके, ऑल द बेस्ट। और अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, तो आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन जरूर मिल जाएंगे। सीटीईटी और स्टेट टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के सभी वीडियोस मैं आपको डे बाय डे अपडेट्स करता रहूंगा। पूरी Vidya Mantra टीम्स की तरफ से अगेन आपको ऑल द बेस्ट।